सुदर्शन न्यूज के सबसे बड़े सर्वे का सटीक एग्जिट पोल, महाराष्ट्र हरियाणा में BJP अपने दम पर बनाएगी सरकार, मराठी मतदाताओं पर चला मोदी जादू। महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव में थमा मतदान, ईवीएम मशीन में केंद्र उम्मीदवार की किस्मत कैद हो गई है, अब रहेगी रुझानों पर सबकी नजर। Congress ने किया पीएम मोदी और केंद्र सरकार पर बड़ा हमला, संजय निरुपम ने पीएम मोदी को कहा बंदर, बोले बंदर के हाथ में दिया देश। थरूर के बाद गफरान को Congress ने दिया झटका, गफरान आजम को Congress ने दिखाया बाहर का रास्ता। मध्य प्रदेश Congress के एक बड़े नेता हैं गफरान। नितिन गडकरी के बयान पर शिवसेना प्रमुख का जवाब, बोले उद्धव ठाकरे सामना में रखी अपनी बात, गडकरी ने पीएम मोदी के अपमान को नहीं सहने की कही थी बात। और बेंगलुरु में मणिपुर के छात्र के साथ दुर्व्यवहार, कन्नड़ खाना ना खाने पर की पिटाई तो स्थानीय लोगों ने जबरन कन्नड़ बोलने पर किया मजबूर। नमस्कार, आप देख रहे हैं सुदर्शन न्यूज और मैं हूं आदेश अभिमन्यु। आपको बता दें कि आज महाराष्ट्र और हरियाणा के लिए जनता ने अपना फैसला कर दिया है। मतदान जो है आज समाप्त हो गए हैं और अब इंतजार 19 तारीख का है जब जनता का जो फैसला है वो सबके सामने होगा। आपको बता दें कि साफ तौर पर आज सुबह 7 बजे से लेके ही लोग जो हैं वो उत्सुक नजर आए और उन्होंने मतदान किया। आइए अब महाराष्ट्र का ओपिनियन पोल आपको दिखाते हैं। 2014 में सीटों की संभावना जो है वो मनसे की अगर बात करें हम 10 और साथ ही साथ Congress 25, BJP एक ध्यान दीजिएगा, BJP एक एनसीपी 17 और शिवसेना 47। ये ओपिनियन पोल हम आपको बता रहे हैं जहां BJP को एक सीटें जो है वो मिलती दिखाई दे रही हैं, शिवसेना को 47। आपको बता दें BJP और शिवसेना दोनों एक साथ थे अभी तक। ठीक विधानसभा चुनाव से पहले शिवसेना और BJP अलग हुए और कहीं ना कहीं फायदा देखिए एक सीटें BJP को मिल रही हैं। सरकार बनाने के लिए जो बहुमत चाहिए उससे कहीं ज्यादा। शिवसेना की अगर बात करें, शिवसेना के सैंतालीस सीटें मिल रही हैं। अब अन्य पर देखिए, मनसे 10 और अन्य जो सीटें अगर अन्य पर नजर डाली जाए तो 35 है। कुल सीटें 288 हैं, जिनमें साफ तौर पर कहा जा सकता है कि BJP सबसे आगे है। अब महाराष्ट्र का एग्जिट पोल आपके सामने है। कुल सीटें 288 और BJP को एक सीटें। जी हां, बहुमत जितना चाहिए उससे सीटें, दो सीटें जो है वो ज्यादा है। Congress 35, एनसीपी 24, शिवसेना 65। BJP और शिवसेना दोनों एक साथ थे तो कहीं ना कहीं BJP के एक और शिवसेना को पैंसठ सीटें मिल रही हैं। एमएनएस की अगर बात करें, एमएनएस को 8 सीटें और अन्य की अगर हम बात करें तो अन्य को 9 सीटें मिलती नजर आ रही हैं।
अब आपको महाराष्ट्र के कुछ ऐसे दिग्गजों के बारे में बताते हैं जिनकी किस्मत जो है वो आज ईवीएम में कैद हो गई है। नाम अजीत पवार, एनसीपी के नेता है, बारामती सीट से ये चुनाव लड़ रहे थे और आज जनता ने इनका फैसला जो है वो कर दिया है। ईवीएम में इनकी किस्मत कैद हो गई है। देवेंद्र फडणवीस नागपुर साउथ से ये मैदान पर उतरे थे, चुनावी मैदान में उतरे थे। वेस्ट सीट है, भारतीय जनता पार्टी के ये उम्मीदवार हैं। भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार एकनाथ खड़से मुक्तई नगर सीट से ये चुनावी मैदान में उतरे थे, ताल ताल ठोक रहे थे। नाम नारायण राणे Congress के ये नेता हैं और कुदल सीट से ये चुनावी मैदान में उतरे। ये दिग्गज कुछ ऐसे हैं जिनका नजर जो है वो उन पर रहेगी अगर जो 19 तारीख को रिजल्ट आएगा। पंकजा मुंडे BJP की उम्मीदवार हैं, परली सीट से ये मैदान पर उतरी थी। पृथ्वीराज चौहान BJP के उम्मीदवार हैं और कराड दक्षिण सीट से ये चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे थे। BJP के अगले नेता विनोद तावड़े बोरीवली मुंबई से ये चुनावी मैदान में उतरे थे और कहीं ना कहीं महाराष्ट्र की दिग्गजों की लिस्ट हम आपको दिखा रहे हैं। अजीत पवार एनसीपी बारामती सीट से ये चुनावी मैदान में थे। तो कहीं ना कहीं कुछ अगर Congress, एनसीपी, शिवसेना, ये सभी पार्टियों के बड़े दिग्गज की किस्मत जो है वो दांव पर थी इस बार। और देवेंद्र फडणवीस नागपुर साउथ से चुनावी मैदान में उतरे थे। साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि उम्मीद ये जताई जा रही थी कि जनता जो है अपने मोहर जो है वो लगा चुकी है। आज उम्मीद है, इंतजार है 19 तारीख का। नारायण राणे Congress की तरफ से ये चुनावी मैदान में उतरे थे। और महाराष्ट्र को ओपिनियन पोल आपके सामने है। 2014 में सीटों की संभावना जो थी वो आपको बता दें, Congress 25, BJP एक सौ चौवन, एक सौ चौवन जो है उम्मीद लगाई जा रही थी। कुल 288 सीटें हैं जिनमें से मनसे को 10 सीटें मिलने की उम्मीद थी और अन्य की अगर बात करें उनके खाते में 35 सीटें पहुंच रही थी। और हमारे साथ हमारे सहयोगी सुमित न्यूज रूम से हमारे साथ जुड़ गए हैं, जिनके साथ चर्चा करने के लिए खास मेहमान उनके साथ मौजूद हैं। Over to you Sumit.
बिल्कुल आदेश, जिस तरीके से इस वक्त वोटिंग खत्म हो चुकी है और जो आंकड़े इस वक्त परसेंटेज के सामने आए हैं उसमें ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिला है। अगर बात 2009 की करी जाए या अब की, तिरसठ का आंकड़ा महाराष्ट्र ने छुआ है और तिहत्तर का, चौहत्तर फीसदी का आंकड़ा यहां पर हरियाणा ने। लगभग वही वोटिंग है जो हमने 2009 के चुनाव में देखी थी। लेकिन सवाल यह है कि ये वोटिंग प्रतिशत अगर महाराष्ट्र की बात कर ली जाए, क्योंकि परिस्थितियां 2009 के मुकाबले काफी बदली हैं, बड़ी पार्टियां जिनके गठबंधन टूटे हैं, Congress एनसीपी की बात कर ली जाए या फिर BJP शिवसेना की, रास्ते अलग हुए हैं, लेकिन ये वोटिंग प्रतिशत है ये किस तरीके से बटा है, सवाल यह है। विदर्भ का मामला हो, BJP ने अपना स्टैंड बदला है, जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो बंटवारे की बात अब तक की जा रही थी उसको अपने स्टैंड से अलग कर दिया, उसके बाद क्या परिस्थितियां चेंज हुई हैं, सवाल यहां पर भी है। लेकिन मेरे साथ खास मेहमानों का पैनल मेरे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे कि ये जो आंकड़े इस बार सामने आए हैं, जनता आखिर इस बार क्या चाहती है। महाराष्ट्र की अगर बात कर ली जाए, तमाम सर्वेज जो हैं किस तरफ इशारा कर रहे हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। पहले आप हमारे साथ जो इस वक्त पैनल मौजूद है उनका परिचय आपसे करा देते हैं। मेरे साथ दुष्यंत कुमार शर्मा Congress नेता मौजूद हैं, प्रोफेसर रमेश कुमार राजनीतिक विश्लेषक मेरे साथ हैं, सुखबीर सिंह हुड्डा साहब हैं, विपिन गौड़ वरिष्ठ पत्रकार, साथ ही साथ वैदेही सचिन जी हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं, महाराष्ट्र पर अच्छी पकड़ रखती हैं। आ, साथ ही साथ मेरे साथ कृपाराम शर्मा जी हैं Congress की तरफ से। इन तमाम पैनलिस्ट से जानेंगे आखिर ये जो इस बार का चुनाव है ये महाराष्ट्र के अंदर, हरियाणा पर भी हम आएंगे, लेकिन हम पहले महाराष्ट्र की परतें खोल लें कि किस तरीके से ये जो महाराष्ट्र में गठबंधन टूटे हैं इसमें अब आगे की जो राजनीतिक उठापटक है वो किस तरीके से बदलेगी। अगर मुद्दों की बात कर ली जाए, BJP शिवसेना के बीच में कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव जो है वो सिमटता हुआ दिखा है। मुद्दों पर बात इस बार कम हुई है, मोदी पर भी ज्यादा बात हुई है। सचिन जी, आपसे शुरुआत करना चाहूंगा मैं। महाराष्ट्र के अंदर अगर गतिविधियों की बात करें, जिस तरीके से 2009 की जो परिस्थितियां थी उसमें और इसमें इस बार काफी बदलाव आया, Congress एनसीपी की बात करें या फिर BJP शिवसेना की, आज जो वोटिंग हुई है, क्योंकि वोटिंग परसेंट में ज्यादा देखने को फर्क नहीं मिला है, आज जो जनता है वो कंफ्यूज तो नहीं हुई है या वोटिंग परसेंट जो है वो किस ओर झुकता हुआ दिखा है, क्योंकि मुद्दे भी बदले।
वोटिंग परसेंटेज इसलिए चेंज नहीं हुआ है क्योंकि पार्टियां वही हैं, लड़ रही हैं, सिर्फ मुद्दे कुछ बदल गए हैं, जैसे कि विदर्भा को अलग करना था या मोदी वेव्स थे और Congress anti Congress waves already चल रही है, तो एनसीपी ने अपना दरकिनार कर लिया। एक नया कॉम्बिनेशन उभर सकता है, सेना, एनसीपी एंड एमएनएस, और हो सकता है कुछ अपोजिशन में आ जाए या हो सकता है वो लोग कुछ कुछ मैजिक चला ले इलेवेंथ आवर पे, बट BJP की जीत शाश्वत है और महाराष्ट्र का विघटन भी शाश्वत है, चाहे मोदी ने कुछ भी कहा हो, विदर्भा महाराष्ट्र से अलग होके ही रहेगा, क्योंकि यही एक मुद्दा था जहां पे विदर्भा के वोट लेने के लिए एक बहुत बड़ा मूवमेंट चला था।
तो ये जिस तरीके से विदर्भ की बात यहां पर की गई सचिन विपिन जी, जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi कहते हैं कि नहीं महाराष्ट्र के कोई टुकड़े नहीं कर सकता, मुंबई को नहीं छीना जा सकता है, मोदी के जहन में क्या चल रहा है? मराठा कार्ड का जो मसला है वो जहन में लेकर चल रहे हैं, विदर्भ का जो मामला है उसे क्यों एक तरफ साइड लाइन भी किया जा रहा है और कहीं ना कहीं अपने एजेंडे में कहीं ना कहीं बैक साइड में जरूर रखा जा रहा है?
अभी हाल ही में देखने को सबसे बड़ी ये बात सामने आई कि महाराष्ट्र के अंदर लोगों को अलग अलग कम्युनिटीज में बांट दिया गया है।
लोगों को रिझाया जा रहा है सिर्फ वोट के लिए, बल्कि वो जो काम करके देने चाहिए वो काम पहले भी नहीं हुए हैं और अब भी नहीं हो रहे हैं और आगे भी पता हो या ना हो। जिस प्रकार से BJP का हम लोग देख रहे हैं कि BJP सबसे आगे चल रही है, जो पोलिंग चल रही है, तो एक जैसे जिस, जिस प्रकार से देश में लहर थी कि लोकसभा इलेक्शन में कि BJP आगे, BJP आगे, वो थी, पर इस बार हम लोग 100% श्योर इस, ये चीज़ नहीं बोल सकते कि BJP 100% आगे रहेगी। हो सकता है कि शिवसेना को ज़्यादा आगे सीट्स ज़्यादा मिल जाए, जीत, जीत ज़्यादा सीटों पे मिले, और ये भी हो सकता है कि एनसीपी को ज़्यादा सीटों पे जीत मिल जाए, क्योंकि ये एक सिर्फ आकलन लगाया जा रहा है हम लोगों के द्वारा अभी, मगर इसमें काफी सारे चेंजेस आते हैं। तो लोगों को, लोगों को जिस तरीके से Congress, Congress देखिए ऐसा है कि Congress एक तरफ से साइड ही हो गई थी, मगर उसको भी छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि वो भी एक नेशनल पार्टी है, हमारे सबसे पुरानी पार्टी है देश की, तो उसको हम छोड़ नहीं सकते।
Congress की बात नहीं करेंगे।
मगर Congress की जो हालत है वो पहले से बहुत नाजुक है, और Congress ने मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में इस तरीके से अपना प्रमोशन किया है कि वो कुछ और अच्छे रिजल्ट लेके आ सके।
चलिए ठीक है, दुष्यंत जी से भी जवाब लेंगे और साथ ही साथ जो हमारे साथ दूसरे नेता Congress के कृपा शंकर जी उनसे भी जवाब लेंगे। लेकिन उससे पहले जाने से बाकी हमारे जो पैनलिस्ट हैं उनसे भी जान लेते हैं कि Congress और एनसीपी नुकसान ही होगा। सवाल यहां पर यह नहीं बन रहा है, कहीं ना कहीं सवाल यह आता है कि नुकसान ज्यादा किसे होगा, Congress को या एनसीपी को। विपिन जी का कहना है कि एनसीपी कुछ फायदा जरूर ले सकती है।
देखिए, जहां तक एनसीपी और Congress की बात है, अगर इनके दोनों का गठबंधन जिस तरीके से टूटा है वो एक ऐसे माहौल में टूटा है कि दोनों पार्टियों की एक इच्छा शक्ति होती है इलेक्शन लड़ने की। वो जो इनके लीडर्स थे, कोई ऐसा कोई फ्रंट में आके कोई इलेक्शन के लिए इनको मोटिवेशन या हौसला अफजाई के लिए नहीं कोई इनके पास आ रहा था। जहां तक Congress की बात है, Congress के लोग ऑलमोस्ट इलेक्शन से पहले सरेंडर कर चुके थे। बड़े बड़े नेता आप अपने लिए सेफ सीट ढूंढ रहे थे या उनके ऊपर ऊपर से प्रेशर था, नहीं आप लोगों को लड़ना पड़ेगा। तो इसलिए being a national party Congress को एक पंद्रह साल का जो उन्होंने शासन किया, एंटी इनकम्बेंसी लेवल उस लेवल पे आ गया कि खुद Congress के लोगों का अपने आप के शासन से खुद से वो, वो, वो ऊब चुके थे। जहां तक एनसीपी की बात है, एनसीपी एक, ये देखिए शरद पवार साहब की एक क्रिएशन है जो हमेशा ऑप्शन देखते रहते हैं। शरद पवार साहब की एक बड़े राजनीतिक क्यों कहलाते हैं कि वो हमेशा ऑप्शंस में बिलीव करते हैं, वो इतना भांप लेते हैं कि अब आगे
ये ऑप्शन BJP हो सकता है।
देखिए, BJP को अभी उन्होंने नहीं इस तरह डिस्क्लोज किया, ना ही उन्होंने उसको शिवसेना को डिस्क्लोज किया, बट ये है कि वो ऑप्शन के साथ जरूर जाएंगे। मतलब इतना मेरा मानना है कि वो एक ऑप्शन को जरूर देखते हैं।
बिल्कुल ऑप्शन यहां पर हो सकती है BJP के लिए एनसीपी, लेकिन सवाल यह है कि Congress का यहां पर जो जिक्र किया जा रहा है वो थर्ड पार्टी के रूप में भी नहीं किया जा रहा है, एनसीपी को जोर रखा जा रहा है। दुष्यंत जी, एनसीपी और Congress की जिस तरीके से सरकार रही है उसमें Congress को ज्यादा अब नुकसान होगा या एनसीपी को नुकसान होगा, या एक बार फिर से वापसी आप लोग करेंगे? मोदी मुद्दा हो गए हैं।
देखिए, ऐसा है कि ये प्री प्री एग्जिट पोल्स आप लोग कर रहे हैं और अभी जैसे हुड्डा साहब भी कह रहे थे कि Congress नेशनल पार्टी है और वो अपना विचार देने में थोड़ा हिचक भी रहे थे। हमारे मित्र कुछ वो बोल रहे थे Congress के बारे में। मैं नहीं समझता कि एक 25 साल से गठबंधन था जो BJP और सेना का था, वो शिवसेना का था, वो टूटा और Congress ने वहाँ परफॉर्म किया। 15 साल हम लोगों ने वहाँ पे सर्विसेज दी हैं, जनता की सेवा की है। तो मैं नहीं।
आपको सुमित, आपको यहां रोकना चाहूंगा। हमारे साथ राखी सावंत जुड़ गई हैं। राखी सावंत, आपका सुदर्शन न्यूज में बहुत बहुत स्वागत है। आपसे हमारे सहयोगी सुमित आपसे सवाल करेंगे।
राखी जी, बहुत बहुत शुक्रिया सुदर्शन न्यूज से जुड़ने के लिए। मेरा पहला सवाल आपसे यही है, आरपीआई की आप साथी हैं, आरपीआई में इस वक्त आप हैं और BJP को आप लोग सब
पहले तो मैं कहना चाहती हूँ जय भीम और जय महाराष्ट्र।
जी जी, जी। आ, आ, राखी जी, मेरा सवाल आपसे यह है कि जिस तरीके से आज वोटिंग हुई है, इस वोटिंग में किसका कितना हिस्सा मान रही हैं आप?
देखिए, मैं आज बहुत संतुष्ट हूँ, बहुत खुश हूँ, क्योंकि हम लोग पिछले डेढ़ दो महीने से हमने पूरे महाराष्ट्र के छप्पे छप्पे में गांव से लेके पूरे हमने ऐसे दौरे किए हैं और प्रचार किए हैं। BJP पार्टी, आरपीआई पार्टी ने पूरा मिलकर, तो इतने खुश हैं कि आज हम सारे पोल पे, जितने भी पोल पे मैं जा सकी पर्सनली, और मैं खुद गई हूं और मैंने देखा था कि जितनी भी जनता थी उनके चेहरे पर एक खुशी थी और उनके दिमाग में पूरा, अगर मैं आपको बता दूं तो सिर्फ अगर कुछ था तो सिर्फ यही था। मैं आपको बता दूं सिर्फ यही था उनके दिमाग में। तो आप देख सकते हैं कि मेरे चेहरे पे खुशी है। तो महाराष्ट्र में क्या होने वाला है
बिल
दूं कि हर जितनी भी जनता थी उनके दिमाग में ये था।
राखी, आपने टोपी जो पहनी हुई है वो इस वक्त BJP की और हाथ में भी आप कमल ले रही हैं।
जी जी क्या?
आपने इस वक्त जो टोपी पहनी है वो BJP की पहनी हुई है और आपके हाथ में इस वक्त कमल है, तो मोदी मैजिक दिखेगा।
जी बिल्कुल, कमल ही है डेफिनेटली।
जी आप, आपको क्या लगता है इस बार? जी
बिल्कुल, ये BJP की टोपी है और ये कमल है, तो सबके
जी
देखिए कोई डाउट ही नहीं है।
हाँ।
लोकसभा चुनाव में भी BJP आई थी और महाराष्ट्र में और हरियाणा में डेफिनेटली तूफान आया हुआ है, महाराष्ट्र में और ज्यादा तूफान आया हुआ है। महाराष्ट्र के लोगों ने इस बार जो है बिल्कुल ठान लिया था, उनके दिमाग में सिर्फ कमल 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 था, क्योंकि उनकी उनकी जिंदगी में, उनके जीवन में, उनके घर में खुशी चाहिए, रोजी रोटी चाहिए, आ, आ, रसोई सस्ती होनी, पेट्रोल तो सस्ता हो चुका है, घर सस्ते मिलने चाहिए, एसआरआई के प्रोजेक्ट होने चाहिए, बिजनेस, लोग बिजनेस करना चाहते हैं, गरीब लोग अमीर बनना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने कमल पे ही वोट किया है।
हम्म।
ये मैं आपको पक्का कह सकती हूँ क्योंकि मैं पोल पोल घूमी हूँ और मैं बिंदास घूमी, क्योंकि मैं कोई कैंडिडेट नहीं हूं, इसलिए मैंने जाके लोगों को खुद जाके बोला कि कमल पे वोट करना।
बिल्कुल। हम्म। आरपीआई की क्या स्थिति रहेगी इस बार राखी?
जी बिल्कुल, आरपीआई का गठबंधन है और डेफिनेटली जहां जहां भी जितनी भी सीटें मिली है हम लोग को, वहां पे भी मैंने, हम लोग ने, मैंने अठावले और ईश्वर करे डेफिनेटली गुड न्यूज ही मिलेंगे आपको। और डेफिनेटली जो भी हमें चुनाव चिन्ह मिला है, किसी को कुछ मशीन, किसी को कुछ, किसी को कुछ, ईश्वर ने चाहा तो डेफिनेटली आरपीआई की सारी सीटें आने वाली है। जितनी भी सीटें हमको आठ सीटें मिली है, सात आठ सीटें मिली है, सारी सीटें आने वाली है, डेफिनेटली आएगी।
इस बार आपको क्या लग रहा है कि जिस तरीके से कैंपेनिंग हुई है, गठबंधन टूटे हैं, बड़े बड़े गठबंधन थे, इसमें आप BJP का आपने कैपिंग की हुई है, आरपीआई में आप शामिल रही हैं, नुकसान और फायदा किसका होने वाला है?
कि सबसे बड़ा दुख तो ये है कि हम शिवसेना से अलग हुए हैं, लेकिन अगर राखी सावंत सच बोलती हैं तो मैं सच बात कहना चाहूंगी, भले हम शिवसेना से अलग हुए हैं वो बात तो दुख है, अगर शिवसेना से अलग नहीं होते तो आरपीआई को चांस नहीं मिलता, आरपीआई को इतनी सीटें नहीं मिलती और हमारे जो साहब है अठावले साहब, उनको शायद मंत्री पद नहीं मिलता। तो एक बात की खुशी है मुझे कि अमित शाह जी ने, मोदी जी ने जो ये दलित समाज की जो पार्टी है, छोटी पार्टी को गले लगाया, इज्जत बख्शी है। उन आरपीआई पार्टी में एक नया सूरज आया है और ज्यादा से ज्यादा सीटें देने की कोशिश करी है। हमने जितनी हमसे मेहनत हो सकती थी हमने प्रचार में की है, जितना गांव-गांव जा सकते थे हमने किया है। मोदी जी का जादू बरकरार है, मोदी जी का जादू बरकरार है और महाराष्ट्र में भूचाल आने वाला है।
राखी, एक सवाल मेरा और है आपसे, इस वक्त जो एग्जिट पोल्स आ रहे हैं वो और या जो तमाम सर्वे आ रहे हैं वो इशारा ये कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं BJP को बढ़त मिलेगी। अगर पहले तो मुझे ये बताइए कि तमाम सर्वे जो हैं, आप लोगों की मेहनत या प्रधानमंत्री Narendra Modi की मेहनत या जो तमाम कार्यकर्ता हैं उनकी मेहनत का शो कर रहे हैं या Congress और एनसीपी के एंटी इनकम्बेंसी को शो कर रहे हैं?
देखिए, मरी हुई पार्टियों के बारे में बोलने का मुझे इंटरेस्ट भी नहीं है। जो पार्टी जिंदा है, जो जो जनता को जिंदा रखती है और जनता के लिए अच्छे आती है, आपको उम्मीद दिखाती नहीं, राह दिखाती है, मैं तो उनके बारे में बात करूंगी। मरी हुई पार्टी के बारे में मुझे वो कोई इंटरेस्ट नहीं बात करने का। और हाँ, मैं एक बात बता कि इस बार जो दुनिया देखेगी, इस बार जो कमाल हुआ है, फिर से अमित शाह जी का और जो मोदी जी का जो कमाल हुआ, जो गडकरी साहब का जो कमाल हुआ है गांव-गांव में, तो मैं मेरे मतलब आप आप सिर्फ लोगों को लड्डू खिलाइए बस। I swear मेरे मुंह से इतनी तारीफें निकल रही है, मेरा दिल बाग बाग हो रहा है, मैं इतनी खुश हूं। आप कह रहे हैं कि राखी आप कोई भगवान है क्या, उन्नीस तारीख अभी आई नहीं है। अरे मैं भगवान नहीं हूं, उन्नीस तारीख आई नहीं है, लेकिन लोग जो है ना, वो वो जो है ना, वो बहुत शातिर है, क्योंकि मैंने कहा मराठी मराठी बोल के क्या होना है, कितनी बार मराठियों को आप मराठी का नारा लगाओगे? एक बार तो मतलब BJP को महाराष्ट्र की सरकार आने दो, मतलब महाराष्ट्र में BJP की, फिर आप देखो कोई झगड़े नहीं होंगे, कोई लफड़े नहीं होंगे, कोई मारामारी नहीं होगी, तो और लोग लोग
राखी, ये भी जानना चाहूँगा मैं, जिस तरीके से BJP को लगातार जो तमाम सर्वे, हमने जो सर्वे किया उसमें भी हमने एक सौ चौवन सीटें जो हैं यहाँ पर, हमें तमाम सर्वे के सामने, हमारे जो सर्वे है उसमें एक सौ चौवन सीटें मिलती हुई दिख रही हैं। अगर सरकार महाराष्ट्र में BJP की या आपकी जो आरपीआई पार्टी है उनके समर्थन से या सरकार यहाँ पर बनती है, आप क्या करेंगी पहला काम?
<laughs> बहुत ही अच्छा होगा कि महाराष्ट्र का विकास होगा और जनता तो पटाखे शटाखे तो डेफिनेटली फोड़ेगी और एटलीस्ट अठावले साहब मंत्री बन जाएँगे, जो मेरा एक सपना था, और महाराष्ट्र में BJP की सरकार आएगी। गड्ढे जो है, जो बारिश के कारण प्रॉब्लम होते हैं वो भर जाएँगे, ब्रिज बन जाएँगे, नए एयरपोर्ट बन जाएँगे, रसोई सस्ती हो जाएगी, गैस पेट्रोल तो सब कुछ सस्ता हो चुका है। और हाँ, ये सारे प्रोजेक्ट जो हैं, झोपड़ी टूट के घर, वो बन जाएँगे।
हम्म
मतलब जो मोदी जी ने वादे किए हैं, झोपड़पट्टी टूट के गरीब लोग बिल्डिंग में चले जाएँगे।
हम्म
कितनी बड़ी खुशी की बात है कि मेरे जनता, गरीब लोग बिल्डिंग में चले जाएँगे। वाह, लॉटरी लग गई, लॉटरी लग गई।
राखी, एक सवाल मेरा और है आपसे यहाँ पर। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस बार जिस तरीके से कैंपेनिंग की है और तमाम जो पार्टियाँ हैं उनके निशाने पर मोदी ही रहे हैं अभी तक, जो भी जितनी पूरी कैंपेनिंग की गई है, आपको क्या लगता है, आप क्या कहना चाहेंगे उन तमाम पार्टियों से, क्योंकि शायद मुद्दे जो हैं वो अब नजर नहीं आए हैं महाराष्ट्र के अंदर।
जी बिल्कुल, तमाम पार्टियों को ये,
हाँ,
बिल्कुल मैं तमाम पार्टियों को ये कहना चाहूंगी कि आप लोगों ने बहुत अपनी मनमानी करी, गरीबों का बहुत खून चूस लिया। अब मोदी जी की बारी है कि वो आएँगे और आपके पंजे से गरीबों को छुड़ाएँगे। और ये मैं इन सारी पार्टियों को कहना चाहती हूँ कि उन्होंने वो जो अच्छा काम कर रहे हैं ना, उनकी तारीफ करें, उन पर टिप्पणी ना करे, टोक टोक के ना कोई फायदा नहीं है। अब 20 साल तक मोदी जी जाने वाले नहीं है, BJP का राज होगा 20 साल तक, और सब गरीब जनता अमीर हो जाएगी, लोगों को बिजनेस करने का मौका मिलेगा, अच्छा एजुकेशन होगा, और सब मोदी जी अमेरिका, लंदन सब जगह घूम रहे हैं, सब देशों में, तो वहां की सारी चीजें इंडिया में आ जाएगी और इंडिया नंबर 1 हो जाएगा वर्ल्ड में।
क्या हमें सरकार में राखी का भी हिस्सा दिखेगा? राखी भी हमें मंत्री बनती हुई दिखेंगी?
डेफिनेटली why not क्यों नहीं? मैं तो देश की जनता की सेविका हूँ। डेफिनेटली मैं तो इतनी मेहनत क्यों कर रही हूँ जनता के लिए? और मैं भी, मुझ भी, मुझ गरीब को भी कहीं ना कहीं चांस मिलना चाहिए।
<laughs> चलिए, मेरे साथ को हमारे जो पैनलिस्ट हैं राखी, वो कुछ सवाल आपसे यहाँ पर पूछना चाहते हैं। मेरे साथ सुखबीर सिंह हुड्डा साहब है, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो कुछ कहना चाहते हैं, आपसे सवाल पूछना चाहते हैं। जी हुड्डा साहब।
राखी जी नमस्कार। मेरा आपसे सवाल ये है कि आप करीबन करीबन आप लोग सरकार में आ गए हैं और एक अच्छी सरकार बनाने जा रहे हैं, क्या आप उत्तर भारतीय लोगों के ऊपर ये हमले रुक जाएंगे? इसका बिल्कुल स्पष्ट जवाब दीजिए प्लीज। Thank you.
पक्का एमएनएस की सरकार नहीं है, वो तो सवाल ही उठता नहीं है। हार मुश्किल से उनकी सीटें आएगी एमएनएस की। शिवसेना और फिर से अगर BJP और ये सब मिल जाते हैं, वैसे BJP को जरूरत नहीं है क्योंकि वो खुद ही अपने आप में राजा है, भूचाल आने वाला है। तो डेफिनेटली उत्तर भारतीयों पे तो कोई आंच आने वाली नहीं है। और मुंबई है ना, माफ करना, किसी का ऐसा कोई मी मराठी मी मराठी का नहीं है, मुंबई सबका है, Hindu मुस्लिम सिख ईसाई सब है मुंबई के वासी, भाई भाई। <laughs> या
बिल्कुल। राखी, मेरे साथ वैदेही सचिन जी हैं, वो भी आपसे एक सवाल पूछना चाहती हैं।
मुझे ये पूछना था राखी आपसे कि आप आज BJP के बहुत गुणगान कर रही हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बट कुछ कुछ महीने पहले BJP ने आपको सीट ऑफर किया था और आपने लड़ने से मना करके एक इंडिपेंडेंट पार्टी से खड़ी होकर हार गई थी। बाद में आपने काफी पछतावा भी हुआ उस, उस बात का आपको। अब जो BJP की तारीफ इसलिए हो रही है क्या क्योंकि आरपीआई के लीडर रामदास आठवले ने भी कहा था कि मैं शिवसेना के साथ होता तो मेरे हाथ कुछ नहीं लगता, इसलिए मैं BJP के साथ हो गया। तो ये मौका परस्ती है या वाकई देश प्रेम है या देश सेवा करना चाहते हो?
देखिए मैं सिस्टर, मैं आरपीआई में अगर होती या ना होती, मैं पहले दिन से जब मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बने थे तब से मैं कहती हूँ कि मोदी जी एक बार पीएम बने, देश का कल्याण होगा, मोदी जी पीएम बने देश का कल्याण होगा। तो चाहे मैं किसी पार्टी में रहूं या ना रहूं, मुझे कोई पद मिले ना मिले, मैं कभी किसी की नहीं करती, अपनी मेहनत करती हूं, कमाती हूं, कभी आ, किसी का सहारा नहीं लेती। मोदी जी और BJP पार्टी काबिल है, देश की जनता उन्हीं से सुखी होगी और किसी से सुखी नहीं होगी। मैं कभी किसी की चमचागिरी नहीं करती।
राखी, आपको क्या लगता है जिस तरीके से पूरी कैंपेनिंग हुई है, इस कैंपेनिंग के बाद लोगों ने वोटिंग भी दी है और कहीं ना कहीं एंटी इनकम्पेंसी की भी बात की जा रही है, इस एंटी इनकम्पेंसी में जो Congress एनसीपी है उनका हालांकि यही दावा है कि इस बार एक बार फिर से सरकार जो है अब दोनों पार्टियों की अलग अलग आने का दावा किया जा रहा है क्योंकि गठबंधन यहां पर टूट गया है। आपको क्या लगता है कि इस बार BJP पूर्ण बहुमत से आएगी या फिर शिवसेना?
मैं मैं आप
हाँ जी,
जी, मैं आज आपको बता दूं, आज पूरा दिन पोल में क्या हुआ है।
हम्म।
अ, पहली बात तो सरकार का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि आज सारे मॉल बंद रखे, फिल्म के थिएटर बंद रखे पांच बजे तक, सब कुछ बंद रखा ताकि लोग जाके वोटिंग करें।
हम्म।
ये बहुत अच्छा किया क्योंकि मैं सब जगह घूमी हूँ, पूरा पूरा दिन घूमी हूँ। और, और सारे गवर्नमेंट के लोग जितने थे वो थोड़े स्ट्रिक हो गए पहले से, फटाफट सबके कार्ड के नंबर मिल गए, ये बहुत अच्छा हुआ, ज्यादा से ज्यादा वोटिंग आई।
हम्म।
दोपहर तक थोड़ा फोर्टी परसेंट था तो टेंशन था, फिर धीरे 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 बढ़ा। जब मॉल बंद हो गए तो सब लोग बोले अरे कुछ नहीं कर रहे तो चलो वोटिंग करते हैं, तो you know ये बहुत अच्छा हो गया। और धीरे धीरे सारी वोटिंग बढ़ी शाम तक, तो थोड़ा मजा आया, परसेंटेज बढ़, बढ़, बढ़ गए तो।
जी।
और बात रही शिवसेना BJP की, मैं, मैं कोई होती नहीं हूं, ना इनको जुदा करने वाली, हाँ इनको मिला सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहली बात ये है कि भाजपा के जितनी भी सीटें हैं वो बहुमत से ही आएगी, जरूरत पड़ी तो देखा जाएगा जिसके इतनी ज्यादा सीटें हैं।
हम्म। हम्म।
तो देखिए हम तो पड़ोसी के साथ ही जाएंगे ना, अगर ज्यादा कुछ प्रॉब्लम हुआ तो सबसे करीब कौन है उसी के पास जाएंगे, आप समझ सकते हैं।
बिल्कुल। रामदास अठावले साहब ने कुछ दिनों पहले कहा था कि वो कोशिश करेंगे BJP शिवसेना को मिलाने की, आप भी कुछ भूमिका निभाएंगी?
जी जी।
अभी कुछ दिनों पहले रामदास अठावले साहब की बातचीत हुई थी सुदर्शन न्यूज से, उन्होंने कहा था कि वो कोशिश करेंगे BJP शिवसेना के एक बार फिर से गठबंधन करवाने की, तो आप भी कुछ भूमिका निभाएंगे उसमें?
अठा-, अठावले साहब डे वन से चाह रहे थे कि एक्चुअली हमें सीट नहीं मिलती अगर दोनों साथ में डेफिनेटली होते तो। उनको, अ, मैं थोड़ी खुश हूं, माफ करना मैं बहुत सच बोलती हूं क्योंकि हालांकि ये बात है, बट अठावले साहब जी ने कभी नहीं चाहता शिवसेना BJP अलग हो। उन्होंने बहुत कोशिश की कि मांडावली हो जाए, दोनों पार्टियां अलग ना हो, अ, लेकिन, अ, अब जो ब-, जो हमारे से बड़े हैं जो डिसाइड करेंगे वही होगा।
हम्म।
और ऐसे भी शिवसेना और भा-, भाजपा को कोई अलग कर ही नहीं सकता।
हम्म, ठीक है। राकेश, मेरे साथ विपिन गौड़ साहब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे वो आपसे सवाल पूछना चाहते हैं।
आ, राखी, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि पिछले कई लंबे समय से जब BJP और शिवसेना बीएमसी के अंदर, मतलब बीएमसी उनके अंडर में थी, और अब तक वहां पर रोड और सड़कों में जो गड्ढे हैं वो अब तक नहीं भरे गए, जो आपने बात बोली, और पानी की जो समस्या, कई तरीके की समस्या हैं, तो BJP और शिवसेना के साथ होते होते ये सारे काम पूरे नहीं हुए, तो आप ये कैसे पूरे विश्वास से कह सकते हैं कि अब BJP अगर पूर्ण बहुमत से आते तो BJP उस काम को कर देगी?
जी। अब मैं बताती हूँ सर, सुनिए। <clears throat> मैं राखी सावंत और मेरा जवाब सुनिए। पहले सिर्फ शिवसेना थी, ठीक है, तो वो शिवसेना तो गड्ढे भर नहीं पाई, लेकिन मोदी जी को जानते नहीं हैं आप, मोदी जी का जादू आप नहीं जानते हैं।
जी,
मोदी, मोदी जी गड्ढे क्या सबके जीवन में खुशियां भर देंगे। दिल्ली में भी मोदी जी की सरकार, महाराष्ट्र में भी मोदी जी की सरकार।
तो उन सबको तो उनकी बातें सुननी ही पड़ेगी। सिर्फ महाराष्ट्र में शिवसेना की सरकार और आ, सेंट्रल में भाजपा की सरकार होती तो शायद दिक्कत होती, लेकिन यहाँ पे दोनों की एक ही सरकार है पूरे हिंदुस्तान में, तो तो फिर तो डेफिनेटली पूरे गड्ढे भरेंगे। इसलिए मैंने श्योरिटी मैंने किया है, क्योंकि मैं यहाँ हूं, मेरे गरेबान पकड़ लेना, आप देखना गड्ढे डेफिनेटली भर जाएंगे, वरना उस गड्ढे में मैं सो जाऊंगी और क्या।
नहीं <laughs> नहीं राखी, ऐसा नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया राखी हमसे बात करने के लिए और अपनी राय रखने के लिए, और बेस्ट ऑफ लक आपके लिए। जिस तरीके से आपने कैंपेनिंग की है, जितनी मेहनत करी है, वो आपको वसूल हो और जनता आपको पसंद करे। चलिए, यदि हमारे साथ राखी सावंत, जिन्होंने प्रतिक्रिया रखी अपनी, किस तरीके से वो उम्मीद यहां पर कर रही हैं और प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस वक्त कहीं ना कहीं पूरी तरीके से सपोर्ट, क्योंकि आरपीआई का समर्थन है। बहरहाल अपनी चर्चा पर वापस आते हैं। जिस तरीके से यहां पर जो महाराष्ट्र के अंदर वोटिंग परसेंटेज देखने को मिला है, उस वोटिंग परसेंटेज किस ओर वो इशारा कर रहा है? इस बार मुद्दे जो महत्वपूर्ण रहे हैं उसके बजाय मोदी पर टारगेट ज्यादा हुए हैं। बहरहाल मेरे साथ कृपा राम शर्मा साहब हैं Congress की तरफ से। शर्मा जी, यहां पर अगर तमाम पार्टियों का जिक्र हो रहा है, इन तमाम पार्टियों में पहली बात तो जिस वक्त मुद्दों की चर्चा हुई उनमें मोदी को ज्यादा टारगेट किया गया, Congress एनसीपी के मुद्दों को कम। और खुद आपके जो नेता हैं वो अब इस टाइम पर जब क्रूशियल टाइम आपका चल रहा है, इस वक्त वो खुद कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं उनके ऊपर दबाव था, जो आरोप लगे उन पर वो खुलकर एक्शन नहीं ले पाए।
देखिए, जहां तक मुद्दों की बात है, मुझे लगता है कि मुद्दे मीडिया ने ज़्यादा उछाले हैं और
मुद्दा था तो उछला
नहीं, ये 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 एक बनाए हुए मुद्दे थे जिस तरीके
इधर सोसाइटी मुद्दा बनाया वो मुद्दा
नहीं, ये ये एक्चुअल आदर्श सोसाइटी के जो कार्रवाई होनी थी वो कार्रवाई हो रही है, उसमें अब सरकार ने एक्शन भी लिया है, तो ये कोई कोई बड़ी बात नहीं थी। और मैं मैं एक चीज़ देख रहा हूँ अभी एग्जिट पोल में कि Congress को 21 परसेंट वोट मिलता दिख रहा है, जो पिछली बार भी 21 परसेंट मिला, तो इसमें कहाँ Congress के, के खिलाफ जा रहा है ये चुनाव?
नहीं, आपका जो आंकड़ा है, अब हरियाणा का जो हम आपको कुछ देर के बाद एग्जिट पोल दिखाएंगे, महाराष्ट्र में जो इस वक्त एग्जिट पोल है उस पर अगर आप ध्यान दें तो परिस्थितियां बिल्कुल उल्टी हो गई हैं। Congress एनसीपी की इस वक्त अगर गठबंधन भी कर दिया जाए तो भी आप लोग बहुमत के आंकड़े तक नहीं पहुंच रहे हैं।
देखिए, ये सही बात है कि हम पंद्रह वर्षों से वहाँ सरकार चला रहे थे और मोदी जी ने जिस तरीके से पूरे देश में एक माहौल बनाया और ऐसे मुद्दे, ऐसे सपने जनता को दिखाए कि जो सपने कभी पूरे नहीं कर पाएंगे वो, और ना अब जनता को धीरे धीरे लग भी लगने भी लगा है। वही हाल महाराष्ट्र में हुआ है, लगता दिख रहा है। तो पंद्रह सालों में जो हमने शासन सरकार चलाई है वहाँ हमारे खिलाफ एक माहौल बनाया, उसमें भारतीय जनता पार्टी का बड़ा हो।
चलिए, माहौल जो है वो BJP के लिए बनता हुआ दिख रहा है, माहौल खिलाफ बनाने की कोशिश की गई है, सवाल ये भी है, लेकिन वो माहौल बन रहा है या नहीं बन रहा है। डॉक्टर साहब, आपसे भी जानना चाहूंगा मैं, जो ये पूरी एंटी इनकम्बेंसी की बात की जा रही है, Congress का कहना है कि हम अपने मुद्दे वहां तक लोगों तक पहुंचा ही नहीं पाए, मोदी 27 रैलियां करते हैं तो जाहिर है उन्हीं के बारे में बात होगी। Congress क्या सिर्फ अपना एडवर्टीजमेंट नहीं कर पाई या लोगों को गलत मैसेज पहुंचा या वास्तव में जो परिस्थितियां हैं उसके लिए जिम्मेदार है?
देखिए, अभी आपने ये एग्जिट पोल दिखाया और भी कई एग्जिट पोल आए हुए हैं। कोई भी एग्जिट पोल अभी तक के BJP को संपूर्ण बहुमत नहीं दिखा रहा है। आपने भी एक सौ सत्ताईस दिखाया है, कई लोग नब्बे से एक सौ पाँच चल रहे हैं। इस समय ये कोई पूर्ण बहुमत कोई नहीं दे रहा है। अब सवाल, अगर किसी वजह से पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है, अगर पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है तो मैं आपको बता दूं, जितने भी पीछे भी आपने काम इस पे किया है और कई शो किया आपने कि मोदी के खिलाफ सब लोग लामबंद होने की कोशिश कर रहे हैं और उस लामबंदी में शिवसेना भी है, एमएनएस भी है, एनसीपी भी है, और अगर तीनों ने अलायंस कर लिया तो Congress भी बाहर से समर्थन देने में हिचकेगी नहीं।
बिल्कुल वापस आऊंगा मैं आपके पास। कहीं ना कहीं लामबंदी जरूर हुई है प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए, जिस तरीके से उन्होंने कैंपेनिंग की है। आदेश के पास वापस चलते हैं और एक एग्जिट पोल देख लेते हैं, किस तरीके से जो वहां पर ओपिनियन पोल जो सामने आ रहा है वो क्या कह रहा है। आदेश।
बिल्कुल सुमित, तो सबसे पहले हम ओपिनियन पोल दिखाएंगे महाराष्ट्र का कि किस तरीके से उम्मीदें जो है वो लगाई जा रही थी। ओपिनियन पोल पर अगर महाराष्ट्र के नजर डाले जाए तो साफ तौर पर Congress को 25 सीटें जो है वो मिलती नजर आ रही हैं, BJP को एक सौ चौवन सीटें, एनसीपी को 17 और शिवसेना को 47। BJP और शिवसेना दोनों एक साथ थी, लेकिन अब इस विधानसभा चुनाव में एक साथ नजर नहीं आई थी। और अगर और पार्टियों की ओर रुख करें तो मनसे को 10 सीटें, अन्य के खाते में 35 सीटें जा रही हैं, तो कुल 288 सीटों में से ये आंकड़ा जो है वो आपके सामने है। अब एग्जिट पोल पर नजर डालिए, कुल सीटें जो है 288 हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली बात जो है वो BJP के लिए खुशी की लहर जो है वो लेकर आई है। एक सौ सैंतालीस सीटें जो हैं वो BJP को मिल रही है, वहीं Congress को 35 सीटें, एनसीपी को 24, शिवसेना को 65, एमएनएस की अगर बात करें तो 8 सीटें और अन्य के खाते में 9 सीटें जा रही हैं। BJP एक सौ सैंतालीस सीटें। साफ तौर पर कहा जा सकता है कि क्या ये मोदी मैजिक है या नहीं, क्योंकि जिस तरीके से मोदी ने प्रचार प्रसार किया था तो साफ तौर पर उसका असर जो है वो देखने को मिल रहा है। एग्जिट पोल पर नजर डाली जाए तो BJP के खाते में एक सौ सैंतालीस, Congress 35 पर ही निपट कर रह जाएगी। अब आइए आपको महाराष्ट्र के अलग-अलग इलाकों की तस्वीर दिखाते हैं कि जहां-जहां से हमने ये एग्जिट पोल के नतीजे जो हैं वो हासिल किए हैं, और आपको बता दें कि कौन-कौन से ऐसे इलाके हैं। पश्चिमी महाराष्ट्र का एग्जिट पोल हम आपको बता रहे हैं, अट्ठावन सीटें हैं कुल, जिसमें से BJP के पास 20 सीटें जो हैं वो पहुंच रही हैं। Congress को 7 पर संतुष्ट जो है वो होना पड़ेगा, एनसीपी को 10 सीटें, शिवसेना को 14 और एमएनएस का यहां खाता भी नहीं खुल रहा है। अन्य के खाते में 7 सीटें जा रही हैं, 7 सीटें जा रही हैं। साफ तौर पर BJP सबसे ऊपर है, 20 सीटें।
अब उत्तरी महाराष्ट्र का एग्जिट पोल आपके सामने है। सैंतालीस सीटें हैं इनमें और BJP को इसमें भी सबसे ज्यादा सीटें मिल रही हैं। तैंतीस सीटें जो हैं वो BJP के खाते में जा रही हैं। Congress के पास पांच, एनसीपी चार सीटें, शिवसेना महज तीन सीटों पर सिमट कर रह जाएगी और एमएनएस का यहां खाता खुलता नजर आ रहा है। दो सीटें जो है वो मिल रही हैं। और अब देखिए कोंकण का एग्जिट पोल आपके सामने है। उनतालीस सीटें हैं यहां और BJP इधर भी सब, सबसे आगे तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन दूसरे नंबर पर नजर आ रही है। बारह सीटों के साथ दूसरे नंबर पर है और Congress को छह सीटें मिल रही हैं, एनसीपी चार और शिवसेना जो है यहां नंबर वन पर नजर आ रही है। पंद्रह सीटें यहां शिवसेना के खाते में जा रही है। एमएनएस को महज दो सीटें और अन्य का खाता भी नहीं खुला है। अब आपको मराठवाड़ा का एग्जिट पोल दिखा रहे हैं। छियालीस सीटें यहां हैं, जिसमें से अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो बीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास पहुंच रही हैं। Congress को छह सीटें, एनसीपी को दो सीटें, शिवसेना अठारह सीटें हासिल कर रही है और यहां भी एमएनएस का खाता नहीं खुल रहा है और अन्य का भी वही हाल नजर आ रहा है। अब आगे विदर्भ का हाल आपको बता रहे हैं। बहुत बड़ा मुद्दा जो है विदर्भ का रहा था, लगातार कई राजनीतिक दल सामने आए थे और बासठ सीटें जो हैं यहां हैं। और अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो BJP के पास छियालीस सीटें, Congress सात, एनसीपी का खाता नहीं खुल रहा। ध्यान देने वाली बात यहां यह है, शिवसेना नौ, एमएनएस का भी खाता नहीं खुल रहा और अन्य भी यहां खाता खोलते नजर नहीं आ रहे हैं। अब एग्जिट पोल जो है, आपको पूरा एग्जिट पोल पर नजर डालते हैं कि किस तरीके से अब पूरी तस्वीर निकल के सामने आ रही है। BJP के पास सबसे ज्यादा सीटें पहुंच रही हैं, एक सौ सैंतालीस सीटें, Congress पैंतीस, एनसीपी चौबीस, शिवसेना को पैंसठ और एमएनएस के पास आठ और अन्य पर नौ, यानी कि नौ सीटें जो है अन्य के पास जा रही हैं। सबसे आगे BJP एक सौ सैंतालीस सीटों के साथ बहुमत हासिल कर रही है। तो साफ तौर पर चर्चा जो है वो लगातार जारी है। सुमित, हम आपके पास एक छोटे से ब्रेक के बाद आते हैं। बने हुए हैं और उनके साथ एक बड़ा पैनल जो है वो मौजूद है। सुमित, जिस तरीके से ब्रेक से पहले हमने एग्जिट पोल की बात की थी, अब हमारे जो खास मेहमान हैं उनसे अब चर्चा शुरू कीजिए और जिस तरीके एग्जिट पोल आया है उस पर किस तरीके की उनकी राय है वो जानिए।
परिस्थितियां अगर एग्जिट पोल की बात की जाए तो कहीं ना कहीं BJP की ओर झुकाव दिखा रही हैं, लेकिन उससे पहले हम एक बार नजर डाल लेते हैं 2009 के आंकड़े किस तरीके से रहे हैं। आइए आपको आंकड़े दिखाते हैं। इस वॉल पर आप देखें किस तरीके से 2009 में जो आंकड़े हैं वो कैसे सामने आए थे। एनसीपी 12, शिवसेना 10, अन्य के खाते में 6 सीटें, BJP 5, Congress 3 और एमएनएस के पास 30। ये कोकण के माम जो है पूरे सीटें हैं, उनतालीस सीटें कोकण में है। महाराष्ट्र 2009 की परिस्थितियां जिसमें एनसीपी के खाते में 10 12 सीटें गई हैं, शिवसेना के खाते में 10 सीटें, अन्य के खाते में 6, BJP 5। अगर इस इलाके की बात की जाए तो BJP को कहीं ना कहीं एक बड़ी वापसी यहां पर करनी होगी, जहां सबसे बड़ी बात यहां पर BJP के लिए है कि वो अपनी इन परिस्थितियों को कोकण में कैसे बदलती है। ये कोकण की परिस्थितियां हैं। तो जाहिर है जिस तरीके से इस वक्त बात की जा रही है पूरे महाराष्ट्र की, उसके अंदर BJP के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi की सबसे बड़ी अग्नि परीक्षा है। मराठवाड़ा के अंदर 2009 में क्या परिस्थितियां थी? Congress के हिस्से में 18 और एनसीपी के 12। ये वही गणित है जिसकी वजह से सर, जो सत्ता में लगातार Congress और एनसीपी बनी रही। शिवसेना के हिस्से सिर्फ 7 सीटें, अन्य के खाते में 6, BJP मात्र 3 सीटें और एमएनएस 1। ये भी बिल्कुल वैसी ही तस्वीर है जिस तरीके से कोकण के अंदर है, यानी यहां पर भी BJP को ही कम से कम वापसी करनी है। Congress एनसीपी यहां पर मजबूत जरूर दिख रहे हैं 2009 की परिस्थितियों में, लेकिन अब की बार तस्वीर अगर एग्जिट पोल्स की बात की जाए तो बदली हुई नजर आ रही है। Congress मुंबई रीजन में देखिए 17, एमएनएस 6, BJP 5, शिवसेना 4, एनसीपी 3 और अन्य के खाते में 1। एमएनएस की जो तस्वीर है वो मुंबई में थोड़ी मजबूत यहां पर जरूर दिखाई दे रही है, लेकिन इस बार पर सवाल है क्योंकि इस बार नुकसान कहीं ना कहीं एमएनएस को भी दिख रहा है। Congress के लिए 17 सीटें यहां पर नजर आ रही हैं। शिवसेना और BJP दोनों ही कहीं ना कहीं 2009 में जूझती हुई नजर आई थी। एनसीपी 20 सीटें। पश्चिम महाराष्ट्र की अगर बात करें तो गढ़ के रूप में कहीं ना कहीं उभरा था। Congress 11, अन्य के खाते में 11 सीटें, BJP के खाते में 9, शिवसेना 6। यानी पीछे सबसे अगर बात की जाए तो एमएनएस है जिसके खाते में सिर्फ एक सीट गई थी, लेकिन ये आंकड़ा उलट सकता है इस बार जिस तरीके से तमाम एग्जिट पोल या ओपिनियन पोल इशारा कर रहे हैं। लेकिन फायदा किसका होगा, नुकसान किसका होगा, सवाल यह है। मोदी इस आंकड़े को बदल पाते हैं नहीं, या एमएनएस की तरफ से जिस तरीके से राज ठाकरे टिप्पणियां कर रहे हैं बेहतर बेहतर। एनसीपी 13 सीटें, शिवसेना 10 सीटें। उत्तर महाराष्ट्र की तस्वीर, Congress 9, BJP 6, अन्य के खाते में 6 और एमएनएस 3। एमएनएस को कहीं ना कहीं अगर अभी के भी एग्जिट पोल्स की बात की जाए तो तस्वीर थोड़ी बदलती हुई नजर नहीं आई है, नुकसान ही दिखा है, फायदा अभी भी नहीं दिख रहा है, भले ही उत्तर भारतीयों के मामले को राज ठाकरे बार बार उठा रहे हों।
विदर्भ महत्वपूर्ण जगह कहीं ना कहीं बार बार इस वक्त पूरे चुनावी माहौल में भाषणों में शामिल रहा है। प्रधानमंत्री Narendra Modi भी विदर्भ के मुद्दे को उठाते रहे हैं। Congress 24, BJP 19, शिवसेना 8, अन्य के खाते में 7, एनसीपी 4 और एमएनएस शून्य, यानी खाता भी नहीं खुला 2009 में। इस बार परिस्थितियाँ जो हैं वो बदल सकती हैं, लेकिन सवाल यह है कि विदर्भ का जो मुद्दा है BJP ने इस बार साइडलाइन किया है। खास मेहमान और भी मेरे इस पैनल में इस वक्त जुड़ रहे हैं। दिनेश सिंह जी BJP की तरफ से जुड़ रहे हैं, मनोहर मनोज जी वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ जुड़ रहे हैं। दिनेश जी, मैं एग्जिट पोल्स और ओपिनियन पोल्स पर आना चाह रहा हूं इस वक्त आपके जरिए। ये जो पूरे ओपिनियन पोल इशारा कर रहे हैं, पहले तो क्रेडिट बता दीजिए किसके पास जाएगा, मोदी जी के या वहां के कार्यकर्ताओं के?
देखिए, सारा का सारा श्रेय जो है महाराष्ट्र की और हरियाणा की जनता को जाना चाहिए सबसे पहले। कि आज अगर आप देखिए तो तिहत्तर परसेंट की ऐतिहासिक वोटिंग हुई हरियाणा में और चौसठ परसेंट की वोटिंग हुई है महाराष्ट्र में। तो सबसे पहले आपके राष्ट्रीय चैनल के माध्यम से मैं हरियाणा के मतदाताओं का और महाराष्ट्र के मतदाताओं का धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूं। किन्हीं को भी उन्होंने मतदान दिया, लेकिन भारी संख्या में वो मतदान के लिए निकले गए। और कोई भी दान जब करना होता है सुमित जी ना, तो हमेशा दान सुपात्र को ही किया जाता है और मतदाताओं ने निश्चित तौर पर सुपात्र को ही दान किया है। अभी जितनी चर्चा चल रही थी, आप बहुत देर से चर्चा चला रहे हैं इसको, देखिए जितने भी एग्जिट पोल आए हैं, अभी कोई सज्जन कह रहे थे किसी ने स्पष्ट बहुमत नहीं दिया है, अभी आपका एग्जिट पोल चल रहा था, आपने स्पष्ट बहुमत दिखाया है। आप 24 चाणक्य का साफ सर्वे उठा के देखिए, सबसे सटीक सर्वे अगर दो बार से किसी का बैठ रहा है, हम उसके साथ जाना चाहते हैं, क्योंकि लोकसभा का सर्वे सबसे साथ किसी के गया है तो चाणक्य के साथ गया है। और दिल्ली विधानसभा का जो भी हाल में चुनाव संपन्न हुआ था उसमें भी चाणक्य के साथ ही लोग गए थे। तो इसलिए मैं कहता हूं स्पष्ट बहुमत दोनों जगहों पर, हरियाणा में भी और महाराष्ट्र में भी, दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिल रहा। और उसका कारण अगर पूछेंगे तो मैं एक एक करके कारण भी गिना सकता हूं।
बिल्कुल, मैं वापस आऊंगा, कारणों को भी आपसे जानूंगा। मनोज जी, तमाम सर्वे, तमाम एग्जिट पोल्स ये जरूर कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं बढ़त मिल रही है, पूर्ण बहुमत पे कोई ठप्पा मारे ना मारे, लेकिन आपको क्या लग रहा है इस वक्त जो कैंपेनिंग की गई है मोदी ने, महाराष्ट्र में जो कैंपेनिंग की है, उसका असर BJP की तरफ दिख रहा है या BJP को फायदा हो सकता है?
देखिए, अगर सर्वेक्षण के जो रुझान आ रहे हैं उससे तो लगता है कि जो ये एज मिला है BJP को, तो उसके पीछे स्वाभाविक रूप से मोदी का योगदान है, क्योंकि सब लोग कह रहे हैं कि उन्होंने राज्य के विधानसभा चुनाव में बतौर प्रधानमंत्री रिकॉर्ड रैलियां की हैं और जिस तरीके से उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी अपने शासित प्रदेशों में भी हार रही थी, उससे ये लोगों को संदेह लगने लगा था, क्योंकि इन दोनों राज्यों में ऑलरेडी साझेदार, साझेदारों से इनका जो है गठबंधन टूट चुका था। ऐसे में जो एग्जिट पोल के जो रुझान आ रहे हैं उससे तो यही कहा जा सकता है।
बिल्कुल, उससे यही कहा जा सकता है कहीं ना कहीं जो रुझान यहां पर सामने आ रहे हैं कि मोदी का जो इंपैक्ट है वो देखने को मिल सकता है, लेकिन सवाल यह है कि कितना। मोदी ने मुद्दे जरूर बदले हैं और मोदी की वजह से कहीं ना कहीं मुद्दे वहां पर भी जरूर बदले हैं, यानी विरोधियों की अगर बात कर ली जाए तो उनके निशाने पर मोदी रहे हैं, मुद्दे कहीं ना कहीं बदले हैं। आदेश के पास वापस चलते हैं।
बिल्कुल सुमित, तो साफ तौर पर अब आपको हम अपने दर्शकों को दिखाते हैं नीलसन के सर्वे में क्या कुछ निकल के सामने आया है। तो आपको नीलसन का सर्वे दिखा रहे हैं, Congress को 46 सीटें जो हैं वो दी जा रही हैं, BJP को 120 सीटें, एनसीपी के पास 36 सीटें पहुँच रही हैं और शिवसेना को छियासठ सीटें जो है वो मिल रही हैं। आपको नीलसन का सर्वे जो है वो दिखा रहे हैं, साफ तौर पर बहुमत जो है वो मिलता नजर नहीं आ रहा है। एमएनएस की अगर बात करें आठ सीटें, अन्य के खाते में बारह सीटें पहुँच रही हैं। कुल सीटें की अगर बात करें तो दो सौ अठासी सीटों में से जो आंकड़ा जो सामने आया है उसके अनुसार किसी को भी बहुमत नहीं मिल रहा है। अब सिसरो का सर्वे जो है उस पर नजर डालते हैं। Congress को 30 सीटें जो हैं वो मिल रही हैं, BJP इसमें भी बहुमत तक नहीं पहुँच रही है, 133 सीटें जो है वो मिल रही हैं। एनसीपी 33, शिवसेना जो है वो सत्तावन सीटें मिल रही हैं शिवसेना को। BJP और शिवसेना अगर एक हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं बहुमत जो है उसका आंकड़ा बहुत ज्यादा ऊपर पहुँच जाएगा। एमएनएस की अगर बात करें तो 10 सीटें उसके खाते में पहुँच रही हैं, अन्य 25 सीटों पर काबिज है। और आपको बता दें कि साफ तौर पर सिसरो के सर्वे में भी किसी को बहुमत जो है वो नहीं मिल रहा है। अब आपको द वीक सर्वे दिखाते हैं जिसमें यह गौर करने वाली बात है, BJP को पूर्ण बहुमत मिल रहा है, Congress को 25 सीटें, BJP को एक सौ चौवन सीटें, यानी बहुमत से कहीं ज्यादा सीटें जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में पहुँच रही हैं। और एनसीपी को 17 सीटें मिल रही हैं, शिवसेना के खाते में सैंतालीस सीटें पहुँच रही हैं। तो साफ तौर पर इसमें BJP को बहुमत मिलता नजर आ रहा है महाराष्ट्र की अगर हम बात करें। और अगर मनसे की ओर नजर डालें, 10 सीटें जो हैं वो मनसे के पास पहुँच रही हैं, अन्य को अन्य के खाते में 35 सीटें हैं। तो कुल मिला के द वीक के हिसाब से अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिल रहा है। सुमित, जिस तरीके से ये हमने आपको अलग-अलग कंपनियों का सर्वे जो है वो दिखाया है, सर्वे कंपनियों को, तो साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि केवल एक ही सर्वे में भारतीय जनता पार्टी जो है वो बहुमत हासिल करती नजर आ रही है।
बिल्कुल, अगर इन सर्वेज की बात कर ली जाए तो गठबंधन के बाद जिस तरीके से तस्वीर सामने आई है उसमें BJP को बढ़त दिखाई जा रही है, लेकिन अब तक अगर महाराष्ट्र की बात की जाए तो तमाम विरोधियों की तरफ से यह सवाल पूछा गया है कि चेहरा कौन है BJP का। BJP के लिए दोनों ही राज्यों में यह बड़ा सवाल था, और खासकर अगर महाराष्ट्र की बात कर ली जाए। सचिन जी, आपसे जानना चाहूँगा, ये जो BJP के ऊपर अब तक जो आरोप लगाया गया है, आरोप कहिए या अब तक जो सवाल पूछा गया है, वो सबसे बड़ा सवाल था मोदी के चेहरे के बाद अब चेहरा कौन। मोदी चेहरा थे लोकसभा चुनाव में, वो प्रधानमंत्री बने, लेकिन इस बार मुख्यमंत्री उन्हें नहीं बनना है। इस सवाल का जवाब क्या वोटर को मिला होगा? इस बिना चेहरे की पार्टी को क्या वो वोट देने गया होगा वोटर?
मोदी जी ने अपने भाषण में एक स्पष्ट किया था कि अगर गोपीनाथ मुंडे जिंदा होते, जीवित होते, तो शायद मैं कैंपेन करने नहीं आता। तो ये लोगों के लिए बहुत बड़ा संदेशा था कि जो चेहरा था महाराष्ट्र में BJP को जिन्होंने बनाया था वो अभी नहीं है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि चेहरा ही खत्म हो गया। BJP अपने आप में एक चेहरा है और BJP की एक आइडियोलॉजी स्टेट में ऐसी है कि वो किसी लोकल लीडर को चेहरा करके प्रमोट नहीं करते हैं। पार्टी ओवरऑल में मोदी जी एक एक रिप्रेजेंटेशन है और उस रिप्रेजेंटेशन को लेके ये लोग काफी खुश हैं। और अगर चेहरे की बात की जाए विदाउट एनी हिपोक्रेसी और ना ही बायस्ड होते हुए, तो BJP में आपस में इतने ज्यादा मनमुटाव और झगड़े हैं चेहरे को लेके कि किसे आगे किया जाए, या जो प्रमोद महाजन जी थे या जो गोपीनाथ मुंडे जी थे, उस स्टेचर के कोई नेता अभी बचे ही नहीं है महाराष्ट्र में। और एक नितिन गडकरी थे, वो सेंटर में आ गए और ऐसा कुछ रिप्रेजेंटेशन था नहीं, तो इसलिए मोदी जी एक चेहरा बन के रहे।
बिल्कुल, ये बड़ा सवाल हो जाता है विपिन कहीं ना कहीं कि अगर प्रधानमंत्री मोदी महाराष्ट्र में जाकर ये कहते हैं कि गोपीनाथ मुंडे अगर यहाँ होते तो मुझे आने की जरूरत नहीं थी, तो वो क्या कहना चाहते हैं कि क्या वो सेकंड लाइन क्रिएट नहीं कर पाए हैं इसलिए मजबूरी में उन्हें यहाँ आना पड़ रहा है?
देख, सही तौर पे कहा जाए तो वाकई में मजबूरी है कि उनको मजबूरी में ही वहाँ पर जाना पड़ा और वहाँ पर कैंपेन करना पड़ा, क्योंकि अगर जैसे वैदेही बोल रही थी कि अगर वहाँ पर गोपीनाथ मुंडे अगर होते तो आज मोदी को वहाँ जाना नहीं पड़ता और कैंपेनिंग इस तरीके से नहीं करनी पड़ती। BJP में हम अगर देखें, चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे वो दिल्ली हो, उत्तर प्रदेश हो, यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि BJP में सीटों को लेके आपसी झगड़े इतने होते हैं कि वो बाहर तक आ जाते हैं और बाहर आने के बाद जब लोगों को पता चलते हैं तो इससे BJP को बहुत ज्यादा नुकसान होता है। और Congress के अंदर भी झगड़े होते हैं, मगर वो क्या करते हैं, अपने झगड़ों को अंदर तक सीमित रखते हैं। मगर जिस तरीके से मैं देख रहा हूं और जितनी भी चीजें हो रही हैं उसमें ये लग रहा है कि जिस तरीके से और सर्वे दिखा रहे हैं कि एनसीपी को कम सीटें दिखा रहे हैं, मगर ऐसा नहीं है। मुझे ऐसा लगता है एनसीपी सीटें ज्यादा लेके आ सकती है, पचास से ऊपर सीटें लेके आ।
बिल्कुल, गेम चेंजर कहा जा सकता है, शरद पवार बन सकते हैं। लेकिन आगे जाने कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi की इस कैंपेनिंग के बाद भी जो चेहरा नहीं ढूंढ पाई है BJP और जिस पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं, लेकिन ये सर्वे जो इशारा कर रहे हैं वो कहां-कहां से सीटें जो हैं BJP के लिए आ सकती है। ये देखिए, आप जरा आपको इस वॉल पर दिखाते हैं किस तरीके से अलग-अलग इलाकों से यहां पर BJP को सीटें मिल सकती हैं। उत्तरी महाराष्ट्र की अगर बात कर ली जाए तो BJP को 33 सीटें, यानी उत्तरी महाराष्ट्र में सैंतालीस सीटें से मैक्सिमम सीटें BJP के खाते में जाती हुई दिख रही हैं। 33 सीटें, Congress को 5, एनसीपी को 4, शिवसेना 3, एमएनएस 2। और हमारे जो सहयोगी यहां पर जो पैनलिस्ट मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, उनका हालांकि कहना है कि एनसीपी जो है वो गेम चेंजर बन सकती है, यानी शरद पवार एक गेम चेंजर के तौर पर उभर सकते हैं। BJP को 12 सीटें मिलेंगी। कोकण की अगर हम बात कर लें, उनतालीस सीटें हैं, Congress को 6 मिल सकती हैं, एनसीपी को 4, शिवसेना 15। महत्वपूर्ण है, BJP से ज्यादा सीटें अगर कोकण की बात कर ली जाए तो शिवसेना यहां पर ले रही है, एमएनएस के पास सिर्फ 2 सीटें आ रही हैं, यानी एमएनएस इस वक्त सबसे पीछे, लेकिन एनसीपी 4 सीटों पर सिमट रही है। सवाल वही है कि क्या Congress और एनसीपी में एनसीपी फिर भी ज्यादा पॉजिटिव उसमें रहेगी।
मराठवाड़ा की अगर बात कर ली जाए तो छियालीस सीटें, BJP 20 सीटें ले रही है, शिवसेना के पास 18 है, लगभग वहाँ पर भी बराबरी का मामला सामने आ रहा है। Congress के पास छह सीटें हैं, एनसीपी के पास दो सीटें हैं और एमएनएस का सुपड़ा यहाँ पर साफ हो रहा है, यानी मराठवाड़ा में एमएनएस को कोई भी सीट नहीं मिलेगी। ये अलग अलग इलाके जहाँ से BJP को कहीं ना कहीं जो सीटें मिलती हुई दिख रही हैं, यानी जो आकलन इस वक्त जो सामने आ रहे हैं तमाम, उस पर अगर अलग अलग इलाकों से देखा जाए तो मुंबई रीजन, जान मुंबई की, जिस पर मोदी ने यह भी कहा कि कहीं ना कहीं मुंबई को नहीं छीना जा सकता है महाराष्ट्र से। मुंबई रीजन, विदर्भ की अगर बात करें तो BJP छियालीस सीटें, जहाँ पर बासठ में से मिल रही हैं। अगर विदर्भ में बासठ सीटें हैं, Congress के पास सात, एनसीपी के पास कोई नहीं, यहाँ पर सुपड़ा साफ होता दिख रहा है, शिवसेना नौ, एमएनएस के पास भी कुछ नहीं, बिल्कुल साफ, और अन्य के पास भी कुछ भी नहीं यहाँ पर जा रहा है, यानी विदर्भ को पूरी तरीके से हाईजैक कर सकती है BJP. मोदी ने भी अब तक अगर उनके भाषणों की यहाँ पर बात कर ली जाए तो विदर्भ का मामला उठाया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि महाराष्ट्र को तोड़ा नहीं जाएगा, हालाँकि अब तक एजेंडे में रहा है यहाँ पर। तो सवाल यह है कि अब जिस तरीके से ये तमाम एग्जिट पोल सामने आए हैं, इसमें BJP को जो बढ़त मिल रही है वो बिना चेहरे के क्या मिल पाएगी, सवाल यह है। लेकिन क्या अगर BJP अपना चेहरा यहाँ पर बनाती, क्या उससे मोदी के चेहरे का जो इंपैक्ट है वो कम हो जाता? या अगर मराठी मानुष की अगर बात कर ली जाए, मोदी नहीं चाहते हैं कि सिर्फ उस पर फोकस किया जाए, क्योंकि परसेंट के हिसाब से भी मराठी मानुष बाकी के कंपैरिजन में वहाँ पर कम है। टोटल अगर मैं पूरे सिर्फ दो कैटेगरीज यहाँ पर करूँ, मराठी वर्सेस ऑल की अगर सिचुएशन बनती है, क्या मोदी ने उस पर यहाँ पर फोकस किया है, सवाल यह भी है। अ, शर्मा साहब, यहाँ पर फोकस की अगर बात की जाए, यहाँ पर आप लोगों की तरफ से सवाल उठाया जा रहा है कि चेहरा नहीं है BJP के पास। यह नहीं हो सकता कि BJP अपना जो यहाँ पर चेहरा कोई मराठी या कोई गैर मराठी लाकर अपनी जो वोटिंग है वो कम नहीं करना चाहती थी, ऐसा तो कोई मसला नहीं था जिससे आपकी जो नुकसान का जो परसेंटेज है वो और ज्यादा बढ़ गया।
मैं समझा नहीं।
मराठी मानुष की अगर मैं ओवरऑल परसेंटेज की बात करूँ, और मैंने सिर्फ ये कहा कि मराठी वर्सेस ऑल की अगर सिचुएशन देखी जाए तो परसेंटेज मराठी की वर्सेस ऑल की सिचुएशन में कम है। वहाँ पर चेहरा ना बनाना मोदी को, मोदी ने कोई चेहरा वहाँ पर प्रेजेंट नहीं किया है, तो क्या ऐसा नहीं हो रहा है कि जो वर्सेस ऑल वाली सिचुएशन है आप लोग मराठा पर फोकस करते रह जाएँ, वो ऑल वाली सिचुएशन लेके चले जाएँ?
देखिए, वैसे तो ये भारतीय जनता पार्टी का मामला था, उन्होंने क्यों चेहरा नहीं तय किया पहले, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि Narendra Modi जी चेहरों को मिटाने में लगे हुए हैं। उन्होंने पूरे देश में जब कैंपेन किया लोकसभा चुनाव में, तो सारे चेहरे, चाहे आडवाणी जी का चेहरा था, सुषमा स्वराज जी का चेहरा था, या कोई भी चेहरा था, उन्होंने उन चेहरों को सबको पीछे कर दिया। ऐसा ही मुझे लग रहा है कि महाराष्ट्र में भी उन्होंने, उनके पास नेता थे लेकिन वो चाहते तो प्रमोट कर सकते थे, उन्होंने नहीं किया उनको प्रमोट। क्या संदेश देना चाहते हैं, अब ये तो रिजल्ट बताएगा।
डॉक्टर प्रोफेसर साहब, आपको क्या लग रहा है कि जो मोदी अगर यहाँ पर चेहरे को आगे नहीं करते हैं तो क्या चल रहा है उनके जहन में? सिर्फ मोदी को लगता है कि सिर्फ उनके चेहरे के नाम पर वोट आ सकता है, या अगर उन्हें ये लगता है कि अगर नाम वहाँ पर किसी का उजागर किया जाता है तो पार्टी को नुकसान हो सकता है?
सुमित, मैं दो बातें करना चाहूँगा आपको। एक तो ये कि लीडर BJP के पास न महाराष्ट्र में है न हरियाणा में है।
तो इसका जो डिसएडवांटेज है उसको कंपनसेट करने के लिए मोदी जी घूम रहे थे। और दूसरी बात की ये फर्स्ट जिसका आप कहते हैं बढ़त की बात जो कर रहे हैं, उसके हमारे सिस्टम में एक फर्स्ट पास द पोस्ट का है, जो किसी बहुमत मिलने, लेकिन जो सबसे ज़्यादा वोट लाएगा जीत उसकी हो जाएगी। तो फर्स्ट पास द पोस्ट का एडवांटेज BJP को हरियाणा में मिल रहा है और महाराष्ट्र में मिल रहा है। एक तो दूसरी बात, जब जो आप नेता की बात कर रहे हैं, सरकार बनाने की बात कर रहे हैं, उस पर हमें पीछे थोड़ा जाएंगे तो आपको मिलेगा जो अभी हमारे शर्मा जी ने कहा कि मोदी जी सही बात है कि अपने जितने जितने यहाँ से पोटेंशियल चैलेंजर्स हैं उनको वो मिटाने में लगे हुए हैं, ये बात बिल्कुल सही है। और अभी एक, एक ये बताऊं आपको, अगर BJP के अलावा किसी, किसी की सरकार बनती है तो हैसियत के हिसाब से सीएम और सब तय हो जाएंगे। लेकिन एक मिनट, अगर BJP की सरकार बनती है तो अभी BJP के दो चेहरे तो वहाँ पे आ गए हैं, एक, एक जो देवेंद्र फडणवीस हैं कि भाई केंद्र में वो, राज्य में वो, एक पंकजा मुंडे ने कल ही अपना पासा फेंक दिया है। तो कहीं जो पहले जो Congress के जमाने में होता था कि, कि, कि आपस के नेता लड़ें, फिर केंद्र में तय हो कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा प्रदेश में, तो, तो केंद्र तय करेगा कि प्रदेश में मुख्यमंत्री कौन बनेगा। इस जब ये लगता है ये युग वापसी आने वाला है भाजपा में भी।
चलिए ठीक, वापसी यहां पर करेंगे, लेकिन सवाल यह है कि अब आगे चेहरा किसका सामने आएगा अगर यहां पर पूरी तरीके से जो एग्जिट पोल है वो जो इशारा कर रहे हैं। एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं।